अगर आप अपने मसल, लिगामेंट और जो टेंडन होते हैं, उनको मजबूत रखना चाहते हों, आप अपने आखों को हेल्दी रखना चाहते हों, आप अपने जो लिवर होता है, उनको क्लीज करके उनको हेल्दी रखना चाहते हों, तो यह वीडियो आपके लिए काफ़े ह होने वाला है हाई फ्रेंड्स मैं हो डोक्टर बरत आप सभी लोग का हमारी रोप चला आपका हेल्गुरू में स्वागत है तो यहाँ वीडियो में आपको मैं ऐसी आसान टीप्स देने वालों कि जिनको अगर आप अपनी जो रूटिन लाइफस्टाल होती है उसमें एड कर देते हो तो आपके मसल लिगामेंट और जो टेंडन होते वह मजबूत रहेगे आपकी आखे हल्दी रहेगी और आपका जो लीवर है वह भी रेगूलर्ली डीटोक्स होता रहेगा वह हल्दी रहेगा तो यहाँ पर हम कलर थेरापी का इस्तमाल करने वाले हैं तो हमारे जो कलर्स होते हो हमारे सरीर और जो हमारा मन होता है इनके ओपर गहरा प्रभाव डालता है यह रंगों का इस्तमाल करके आप सरीर की बहुत सारी बीमारियों को भी ठीक कर सकते हो तो यहाँ पर इनके पिछे का साइंस क्या है या कलर्स काम किस तरीके से करते हैं वह पहले हम जा वोटर एलेमेंट तो यह पांचों एलेमेंट के साथ एक कलर जुड़ा होता है जैसे कि वूड के साथ ग्रीन कलर, फायर के साथ रेड, अर्थ के साथ येलो, मेटल के साथ वाइट और जो वोटर होता है इनके साथ ब्लेक कलर जुड़ा होता है तो यहाँ पर जैसे आप यह स सरी में बढ़ना शुरू हो जाता है तो यहाँ पर इस वीडियो में हम ग्रीन कलर का इस्तमाल कैसे करना है वह जानने वाले ग्रीन कलर का हमारे सरी को पर क्या प्रभाव पड़ता है वह जानने वाले तो यहाँ पर जो ग्रीन कलर है वह वूड एलिमेंट के साथ जुड़ा हो होता है और वूड एलिमेंट में दो और गोल बेडर होता है और यह दोनों और गोल बेडर हमारी आखों की जो एनरजी होती है इनको कंट्रोल करते है हमारे मसल लिगामेंट और टेंडन को मजबूती प्रदान करते हैं इनके इलावा लिवर और गोल्ड बेड़ का function भी improve करते हैं तो यहाँ पर जैसी आप यह green color का इस्तमाल routine lifestyle में बढ़ा देते हो तो wood element हमारे सरी में बढ़ना शुरू हो जाता है फिर इनके साथ जो दो organ जुड़िव होते हैं याने कि लिवर और गोल्ड बेड़ का function भी improve होता है लिवर detox होना शुरू हो जाता है हमारे muscle, ligament और tendon मजबूत बनते हैं हमारी आखे healthy बनना शुरू हो जाती हैं इनके अलावा यह green color का इस्तमाल करके आप यह जो liver, goal better, आखों की जो बीमारिया होती है उनको भी ठीक कर सकते हो अगर आपके muscle काफी ज़्यदा weak है आपको बार बार tendon और जो ligament होते हैं वो टेर हो जाते हैं तो वैसी condition में भी आप यह green color का इस्तमाल करके अच्छा result ले सकते हो तो यहाँ पर यह green color का इस्तमाल हमें करना कैसे वह भी जान लेते हैं तो आप अपनी routine lifestyle में यह green color को बहुती आसान तरीके से add कर सकते हो जैसे कि आप सुबह उटके 10 से 15 मीट के लिए नंगे पेर grass walking कर सकते हो तो जो grass का green color होता है वह हमारे सरी के उपर प्रभाव डालता है इनके अलावा जो पेड होता है इनके सामने continuous आप 2 से 5 मीट के लिए steering कर सकते हो उनको continuous देख सकते हो तो यहाँ पर जो पेड का green color होता है वह हमारे आखों के द्वारा हमारे सरी के उपर प्रभाव डालता है इनके अलावा आप घर में दिवार के उपर जो green color की तस्वीर होती है उनको भी आप continuous focus कर सकते हो इनके उपर द्यान लगा सकते हो या फिर घर में दिवाल को आप green color से paint कर सकते हो घर में आप green color के curtain लगा सकते हो घर में आप पोधा रख सकते हो ग्रीन कपड़े पहिन सकते हो इनके अलावा आप हरी पत्ती वाली सब्जी हरी सब्जियों का इस्तमाल करके भी आप शरी में wood element को बढ़ा सकते हो इस तरीके से आप यह green color का इस्तमाल करके muscle, ligament, tendon को मजबूत कर सकते हो इनके अलावा आखों को healthy कर सकते हो liver को भी आप detox कर सकते हो एसी आप हर एक जो element है इनके साथ जो color जुडा हो होता है इनको आप detail में जानना चाहते हो तो आप हमें comment में color लिखके बेजिए इनके लिए भी हम separate video जरूर बनाएगे इनके अलावा आप हमें instagram पे जरूर फोलो करेगा वहाँ पर आप free में बहुत कुछ नया सिख सकते हो इनकी link मैंने description में दी है आशा रखता हो कि आपको हमारी information अच्छी लगी होगे अजये हैं तो आपको हमारी झालो जो आपको हमारी